हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मासर स्वतिकेड मी आपको जिसे पता है कि हमने पंजाब पत्वारी 2020 के रिगार्डिंग कोर्स शुरू किया हुआ है जिसके अंदर आपको मेत की क्लास्टे मिलती है और जीके की क्लास्टे मिलती है और आज से क्म्पिटर की क्लास्ट शुरू की है तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको रिक्वेस्ट है कि जो हमारे चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंच के साथ शेर भी करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें तो स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो एक बात मैं और बता दूँ अगर आपको पंजाब पुट्वारिक रिकार्डिंग कोई भी स्टड़ी मिटेरियल चाहिए तो आप हमारे फेस्बुक पेज मासर्श्वतिक एडमी को जोइन कर सकते हैं वहाँ पर हम सारा स्टड़ी मिटेरियल जो है प्रॉइड करते हैं तो सबसे पहला आज हम इस वीडियो के अंदर है जो क्म्पूटर से रि-लेड़िड फूल फॉर्म्स होती है उसको डिस्कस करेंगे यह जो जितने भी फूल्स hard है यह विफ पिछल्बिद दस साल जो एकजाम थे पंजाब के जो पिर हुई है पिछले दस सालों ASP Active Server Page Active Server Page BCC Blind Carbon Copy अगर यह CC आ जाए वेपर में तो यह Carbon Copy होता है और BCC Means Blind Carbon Copy तो यह computer से related सभी Philforms है यह आपको इनमें से exam कु में देखने को मिलेगी मिलेगी यह जितनी भी most important है पिछले दस साला में आई हुई यह हम लग बग तीन वीडियो के अंदर पूरी कर लेंगे तो लगबग 20 से 25 आज इस वीडियो के अंदर कवर कर दूंगा मैं और नियर अबाउट 87 जो अब्रेबियेशन है उससे आपके 2 से 3 नमबर पंजाब पटवारी के एक्जाम में आप कवर कर सकते हो तो नेक्स्ट है केड़ केड़ होता है इसकी फूल फॉर्म होता है वह लगबग नहीं पता होती तो इसकी फूल फॉर्म है code division multiple access cdm means c stands for code division multiple access तो next page पर चलते हैं sram sram सबसे पहले ram की full form आपको पता होनी जाहिए random access memory तो random access memory यह यह स्रेम है तो स्टेटिक रेम मीन स्टेट करेंडम X Un接下來 आगे डी रेमड़न देनेमिक रेंडम एक्सेस मेमरी यह अपने ध्यान रखना है पी रोम्र 것 की यह फूल accum 대리 रोम्रौं और य। प्रोम है थ्रोमो रॉम एपी रॉम है एलेक्ट्रिकली प्रोग्रामेबल रॉम डबल एपी रॉम है एलेक्ट्रिकली इरीजिबल प्रोग्रॉम तो यह आपको यह जो सीरीज है यह रेम की फुल फॉम है और रॉम की यह के टाइप्स है तो यह आपने कवर कर लेनी है यहां पर नेक्स स्लाइड की बात कर लेते हैं DPI जो एक्स सीट होती है उसमें होता है यह DPI तो इसकी फॉल फॉर्म होती है डोट पर इंच डी एसल मॉस्ट इंपोर्टेंट है डीजिटल सब्सक्राइबर लाइन जो फाइबर की जो अंडरग्राउंड तारे में छाई जाती है लेंड फाइल एलोकेशन टेबल यह एक वाइरस होता है तो आपने द्यान में रखना है में नेट मुबाइल अड़ोक नेटवर्क तो इसकी फॉल फॉर्म आपने द्यान में रखना है यह जितनी भी है ना यह मोस्ट इंपोर्टेंट है जैसे M IPS वी आई पीएस टी आइपीएस त बिलियन इस्ट्रेक्षिन पर सेकंड बिलियन इस्ट्रेक्षण पर सेकंड और नेंस्ट पेज पर मुव करते हैं मेडिया एक्सेस कंट्रोल सी एन केंपस एरिया नेटवरक पैन यह आपको पता ही होगा परसनल एरिया नेटवरक होता हिए चैन स्टोरेज एरिया नेटवरक यह मॉस्ट इंपोर्टन अब्रेवियसन है जो कि पिछले एक्जामस में इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फॉर होता है यह आई पी वी 6 इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 होता है तो यह कुछ फुल फॉर्म स्थी नियर बाउट 20 से 25 होगी है यह तीन वीडियों के अंदर मैं पूरी की पूरी अब्रेवियेशन करा दूंगा अगर इससे बार आए तो आप बोलना अगर किसी को को डाउट हो या स्लेबस के बारे में पूछना हो एक्जाम कब होगा यह पूछना हो या अब गैसी कब आए तो आप में कमेंट बोक्स में कमेंट कर सकते हैं और जो फेस्बूक के उपर पेज उस पर जितनी भी प्रकार का स्टेडी मटीरियल होता है जैसे यह पीडियेफ होगी और भी कोई नौटिफिकेशन आती है या पीडियेफ होता है तो वह हम अमारे फेस है थैंक यू एवे नाइज दे